और जलिब शुरुबात करते हैं सूपरफास सुत्रप्रतेश की पीम मोदी ने राश्टपिता महत्मा गांधी को उनकी जन्म जैनती पर विनम रिश्रधांचली दी है साथी पीम मोदी ने ट्वीट कर पूर्व प्रधानमंत्री लालबादू शास्री जीकोन की जैनती पर शत शत नमन किया उन्होंने कहा कि मुल्यों और सिर्धांतों पर आधारी तुनका जीवन देश वासियों के लिए हमेशा प्रिना स्रोप मना रहेगा देश में आज महत्मा गांधी की 152 मी जैनती बनाई जा रही है सीम योगी सुभव साड़े दस बजे गांधी जी की प्रतिमा पर माल ल्यारपन करेंगे साथी पूर्व पिम लाल बहादूर शास्री को श्रधांचली ने गांधी जैनती के मौके पर योगी सरकार का तौफा राजपाल अनंदी बिन पठेल और सीम योगी मेधावी चात्रों को केंद्री बंत्री अनुराग ठाकूर का यूपी दौरा प्रयागराज से स्वच भारत महा भियान की शुरुवात करेंगे आज से 31 अक्टुबर तक बीजेपी का स्वच भारत महा भियान चलेगा सीम योगी ने वीर सावरकर पर लिखी किताब का विमोचन किया सीम योगी ने कहा वीर सावरकर के साथ न्याय नहीं हुआ हिंदुत्व शब सावरकर की देंग है सीम योगी आदितिनाथ से अभिनित्री कंगना रनौत ने मुलाकात की है कंगना ने फिल्मिसिटी को लेकर सीम की तारीफ की है तेजस फिल्म की शूटिंग के लिए यूपी आई है सभा की राश्ट्रे अधिक्ष ने एक बार फिर से ईवियम को लेकर सवाल उठाए पंचाय चुनाव का जखर करते हुए उन्होंने कहा कि अभी अभी बीजेपी बैलिट वोट से हारी है अखलेश ने कहा कि जिला पंचायत प्रधानी बीडी सी का चुनाव सब वैलिट से वोट से पड़ा तो बीजेपी बुरी तरह से हार गई अखलेश ने कहा कि सपा सरकार बनाईए, एवियम हटाईए, अमेरिका जैसा देश भी वैलेट से करवा रहा है चुनाव अखलेश यादव की मौझूदगी में गुंडवाना गंधंत्र पार्टी का सपा के साथ गटबंधन हुआ, तो जन परिवर्थन दलका सपा में बिलेए, इसके अलावा वे वीजेपी कॉंगरस बसपा से कई पूर्व सांसित, पूर्व बिधायक और अननेताओं ने सपा का सुप्रीम कोट में जनतर मंतर पर कर्शिकानूनों के खिलाफ प्रदर्शन की मांग को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई हुई, दिल्ली के किसानों से जुड़े किसान महा पंचायत नाम के संगठन के द्वारा दायर इस याचिका पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम को अचायत के कानपूरा शेहर अवरुद्ध हो रहा है और अब शेहर के भीतर आकर प्रदर्शन करना चाहते हैं कानपूर के व्यापारी गोरफूर प्रपरट्री डीलर हत्याकान में बेडित परिबार से मिलने के लिए पहुंचे कॉंगरस नेता आजया कुमार ललू बेडित परिबार को हर संभव मदद का आश्वासन दिया है कानपूर में आएस इफ्ति खारुद्दीन धर्मांत्रन मामला कानपूर महुंचे एसाइटी प्रमुक जील मीना ने वाइरल वीडियो की जाच शुरू की साथ दिन के अंदर जाच पूरी होगी शामली के कैराना में अवैद पटाखा फैक्ट्री में विस्पोट हुआ है पटाखा फैक्ट्री में विस्पोट में कई कर्मचारी गंफी रूप से जलस गए हैं चार लोगों की मौके पर दर्दनाथ मौट हो गई पूरी घड़ना केराना को उतवाली अक्षेत्र की जगनपुरा रोड की बताई जा रही है जाएं का वैद पटाखा फैक्ट्री का संचालन किया जा रहा था आगरा के रूफ टॉप कैफे पर बवाल कैफे में व्यापारी की पत्नी से भी अभधरता हुई काफी दिर तक चला हाई वोल्टेज ड्रामा थाना रकाबंग के पास बुर्ज कैफे का मामला आगरा में थानी में शिकायद के बाद भी नहीं मिला महला को इंसाफ सरकार से मिले आबास पर दबंगों का कबजा महला को घर से निकालनी की धंकी महला के साथ दबंगों की मार पीट का वीडियो सामने आया अमेठी में किर्शी विभाग की वैवार से परिशान महिला किसान, मामरे कुलेकर महिला किसानों का प्रदर्शन, महिलाओं का आरोप, बीठियम करता है किसानों से अभधरुता, आरोपी बीठियम का जामो ब्लॉक से हटाने पर अड़े हैं किसान लखनव में जलशक्ती मंत्री ने मानहानी का दावा किया है आप सांसर संचे सिंग पर मानहानी का दावा सुनवाई के बाद सिविल जज ने जारी किया नोटस समाजवादी पार्टी किसानों की समस्याओं को लेकर दक्षनान चल विदित वित्रन निगम के खिलाफ बड़े पैवाने पर आंदोलन करने जा रही है किसानों के बिजली के बिल और नलकूपों के कनेक्शन में 18 फीसदी जीस्टी को लेकर सपाने डीवेनल का घिराब करने का एलान किया है गोरखपुन में पुलिस के द्वारा विक्ति की पीट कर हत्या के मामले पर बोलते हुए मनीश से सोधिया निकाहा की उत्रप्रदेश में अगर आम आदमी पार्ठी की सरकार बनेगी तो कानून ववस्ता भी अच्छी होगी क्योंकि योगी जिसे कानून ववस्ता ठीक नहीं हो सकती गोरणा में ट्रिपल हत्या कांट से हड़कंप मचा है मा के साथ उसकी दो बेटियों की हत्या की गई गला दबा कर तीनों को मौत की खाट उतार दिया क्या पुलिस ने मृतिक महिला के पती को हिरासुत में ले लिया है बाहर से सभी कुछ दिन पहले ही आये थे डोग स्कुएड और फोरेंसिक टीम मौके पर पहुँची खरपपूर के देवरिया कला कांट की खटना गाजेबाद में निर्दली विधायक अमर्मनी त्रिपाठी और उनके पिता अमर्मनी त्रिपाठी पर कभी नगर थाने मुकदमा दर्ज हुआ है गोर्यकपूर में दबंगों की पिताई से युवकी मौत दबंगों ने बेटर को बुरी तरह से पीटा पैसे माँगने पर दबंगों ने पिताई की रामगरता थाना अक्षित्र की गटना B.H.U. I.I.T. के पूर्वचात्र ने दिया अब तक का सबसे बड़ा डोनेशन चात्रों के लिए खेल से जुड़ी गतिविधी केंद्र की स्थापना के लिए डोनेशन दिया है I.I.T. के पूर्वचात्र रमेश स्री निवासन ने एक दश्मलब तीन मिलियन डॉलर का डोनेशन दिया है अमेरिका के न्यू यॉर्क में एक मर्टी नेशनल कंपनी के CEO है आगरा में कुए में गिरे दोनों योखों को निकालने के लिए rescue operation जा रही है कुए में जहरीली गैस के चलते मुश्किल हो रही है तैसेल प्रश्यासन के अधिकारी और पुलिस कर्मी मौके पर मौजूर है नोड़ा की थाना सेक्टर उन तालस में पुलिस और बदमाशों की बेच मुटफेड हुई है मुटफेड में दोबदमाश पुलिस की गोली लगने से घाल हो गए पुलिस ने बदमाशों के कबज़े से एक आटो लूटा है दो अवैत नमंचे, दो खोखा कार्थूस और दो जिन्दा कार्थूस वरामत किये पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया हमीरपूर पुलिस के लिए खुशखबरी है प्रियागरा जोन में हमीरपूर जिला अबवल रहा है पुलिस की सक्रेता के चलते जिला अबवल रहा क्राइम कंट्रूल के मामले में हमीरपूर का प्रतम स्थान है अलीगर की कस्तूरबा गांधी चात्रबाद में महला टीचर पर अश्रील विडियो बनाने कारोप लगा है आरोपी टीचर हंगामे के बाद फरार हो गई डॉक्टर को पुलिस ने दपोचा है हमीरपूर में सबजी के दुकानदारों में जमकर मार पीट हुई है सबजी के लिए इन दिन को लेकर एक दूसरे में विवाद हुआ है दोनों पक्षों के लोगों को गम फिर चोटे आई है मुरादबाद के एक पीतल निर्याद फैक्टरी में भीशन आग लग गई शॉर्ट सर्किट के चलते आग लगी है कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया वहीं आग लगने से इलाके में हरकम मच गया अकी चपेट में आने से फैक्टरी में रखा सामान जलकर राक हो गया लाखों रुपए के नुकसान की आशंका जताई जा रही है उत्रप्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही मुख्यमंतरी बाल सेवा योजना अनात बच्चों के लिए बरदान बनी है गोंड़ा जली के 76 बच्चों को अब तक 3 किष्टों के माध्यम से 9,12,000 उपए की आर्थिक साहता दी जा चुकी है गोरखपुर में तेज हवाओं के साथ लगतार तेज बारिश हुई भीशन गर्मी से राहत मिली लेकिन लगतार बारिश ने लोगों की मुश्किलें भी बढ़ा दी है लखनाओं में चल रहा है अवैद हुका बार कोट के आदेश के बाद भी जानकी पुरम में धडलले से अवैद हुका बार चल रहा है संबल में खून से लटपत मिला ट्रांसपोर्टर का शब चंद घंटों में पुलिस ने परदा पाच किया होटेल में लगे सिसी टीवी सेफ फूटेज खांगाली गई होटेल पर रोटी बनाने वाला ही निकला ट्रांसपोर्टर का हत्यारूपी खाने को लेकर विबाद हुआ था पुलिस ने हत्यारूपी को गिरफतार कर लिया है सदर्पूत वाली इलाके के शहजादी सराय कमामगा है बिजनौर में नगरपालका की टंकी पर युवक चड़ गया घंटों के बाद युवक को उतारने के लिए पुलिस वहां पर पहुंची हाथों में पुस्तक लिए टंकी पर चड़ा रहा युवक आगरा में सरकार से लेकर आलाधिकारी तक शिकायत के बाद भी नहीं मिला महिला को इंसाफ सरकार से मिले आवास पर दबंगों का कबजा महिला को घर से निकालने की धंगी दी जा रही है माहिला के साथ दबंगो ने मार पीच की है वारेल वीडियो के बाद भी कारवाई नहीं हुई थाना डोकी अक्षेत्र के छोटा एक त्रा का मामला है उत्तराकंड दौरे पर रहे रक्षामंत्री राजनाथ सिंग वेर चंद्र सिंगर वाली की प्रतिमा का नाबरण किया बोले देव भूमी एक वीर भूमी और तपो भूमी भी है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग ने सीम धामी की तारिफ की बोले धामी 2020 को क्रिकिट के आखरी बल्लेबाज की तरह धाकर खेलेंगे उनसे बहुत लोगों की उम्मीदें हैं हरिदबार में फर्दबाद क्राइम ब्रांच के सिपाही की गोली मार कर हत्या की गई टकैती के मामले में बदमाशों को पकड़ने के लिए टीम आई थी बदमाशों से मुटफेड में हरिगाना पुलिस के कॉंस्टेबल संदीब की मौथ हो गई रुड़की में छे शातर टपेबाजों को पुलिस ने गिरफतार किया है सोने चांदी के आप पुश्वन बरामत किये हैं एस पी देहाद प्रमेंदर सिंग डोबाल ने घटना का खुलासा किया है देश में पिछले 24 गंटे में कोरोना वाइरस के 27,271 नए मामले सामने आए हैं 28,184 की रिकवरी हुई है 278 लोगों की कोरोना से मौथ हो गई महराश में पिछले 24 गंटे में कोरोना के 3,033 नए मामले सामने आए हैं एक दिन में 56 मरीजों की मौत हो गई, महराज में अभी 36,000 से ज़्यादा केस एक्टिव है दिल्ली में 24 घंटे में कोरोना के 47 नए मामले मिले हैं, एक दिन में 49 मरीज रिकवर हुए हैं, दिल्ली में अभी 400 केस एक्टिव है प्रदेश में कम हो रहा कोरोना, पिछले 24 घंटे में कोरोना के 9 नए मामले सामयाएं, एक दिन में 15 मरीज रिकवर हुए प्रदेश में अग्टिव केस की संख्या 272 है एक फ्रॉड केस के मामले में, बॉलिवुड एक्टिव करिना कपूर के नाम से केरल में एक लग्जरी कार जब्थ हुई है आरोपी को केरल की पुलिस ने गिरफतार किया है, करिना की नाम से रजिस्टर गाड़ी श्रीवत्सम ग्रूप केस में जब्थ हुई है बॉलिवुड एक्टरस आलिया भट के फिल्म गंगुबाई काठियाबाडी के फैंस का इतिजार खत्म हुआ फिल्म को रिलीस डेट मिली है 6 जनुरी 2022 को सिनेमा घरों में होगी रिलीस बॉलिवुड एक्टरस जनवी कपूर एरपोर्ट पर कैजूल लुक में आई नजर फिटेड टॉप और रेप्ट जीन्स में जनवी काफी पूल नजर आ रही थी बॉलिवुड एक्टरस कश्मीरा चाह को गोविंदा की बतनी सुनीता का ताना खराब बहु के ताने से भड़की कश्मीरा चाहा बॉलिवुड एक्टरस दिया मिर्जा को मिला चैंपिन्स ओफ चेंज अवार्ड महराश्ट्र गवर्नर के हाथों से सम्मान मिला है परामणक शित्र में उनके अभिन योगदान की वजह से यह उपाधी मिली है प्यम मोदी को ओलम्पिक खिलाडियों से गिफ्ट्स लगातार उनकी इन इलामी की जा रही है लोगों की पहली पसंद बन रही है ओलम्पिक खिलाडियों की चीज़ें साथ अक्चुबर तक इन इलामी चलेगी भारती निशानिबाज रुद्रांक्ष पाठिल ने ISSF जूनियर विश्व चैंपिन्शिप में पुरुषों की 10 मीटर राइफल्स परधा में सिल्बर मेडल जीता है साथी रुद्रांक्ष ने कई निशानिबाजों को पीछी छोड़ दिया है मेडल विजेता महिला होकी खिलाडी रानी रामपाल का बड़ा बयान कहा होकी नहीं खेलती तो अब तक घरवाले शादी कर देते कहीं चूला चौका संभाल रही होती लेकिन अब तो होकी ही जीवन है भारती होकी प्लियर रुपिंदर पाल सिंग ने 30 साल की उम्र में सन्यास ली लिया है टोक्यो अलम्पिक्स में पदक जीतना बड़ी उपलब्धी और नहीं जीतना चाहिए कुछ धोनी ने 96 मिटर लंबा छक्का मारा है CSK को शांदार जीत दिलाई है प्ले आफ में भी अपनी जगा बनाई